तो अब तो जो डबल इंजन की सरकार है उसी के मुंह पर थप्पड़ है।
केंद्र सरकार के जो नवासी सचिव से मात्र एक दलित है,
वो गलती से है, गलती से हुए।
गलती से है।
तो भारत सरकार के कार्मिक विभाग ने एक अधिसूचना जारी किया है कि अब फर्दर दो साल कोई नियुक्ति नहीं होगी, फ्रेश नियुक्ति बाद। तो कैसे वेस्ट बंगाल में जाकर कह रहे हैं कि अस्सी लाख लोगों को हम नौकरी देंगे?
बिहार विधानसभा के पूर्व स्पीकर और राजद के वरिष्ठ नेता हमारे साथ Uday Narayan Choudhary हैं। सर, एक सामाजिक न्याय मंत्रालय के दिशा निर्देश पर एक कमेटी बनाई गई थी, Dalit Indian chamber of commerce. उन्होंने कहा है कि जो दलित हैं वो इंटरव्यू में अपना जो नाम का अंतिम शब्द है या टाइटल है उसको अगर नहीं बताएंगे तो नौकरी में उनको दिक्कत नहीं होगी, उनके साथ भेदभाव नहीं होगा।
देखिए, इस देश की जो सामाजिक व्यवस्था है वो ब्राह्मणवादी व्यवस्था है, जिसको कहने में लोग कतराते हैं। और उस ब्राह्मणवादी व्यवस्था में जो अछूत लोग हैं उनका स्थान सबसे नीचे दे दिया गया है। और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने उसी से प्रताड़ित होकर के, चूँकि आप सबको पता है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अपने ज़माने के बहुत ही अपने उनके पैरेलल का कोई दूसरा व्यक्ति नहीं था जो संविधान लिखे थे, तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने आरक्षण की व्यवस्था कर दी। और उस आरक्षण की व्यवस्था के अंतर्गत एक ऐसी व्यवस्था की गई नौकरियों में भी पॉलिटिकल आरक्षण भी हुआ जो संसद में है, और उस संसद वाली जो आरक्षण है वो सब पूंछ हिलाने वालों की हो गई आरक्षण। जैसे बिस्कुट उस्कुट देख के पूंछ नहीं हिलाता है कोई कोई छोटा चरगड़वा, वैसे ही हो गया। हाँ। और अब जो है नौकरी पेशा में मजबूरी हो गई देना। लेकिन जब से ये वर्तमान सरकार आई है, ये वर्तमान सरकार जो एनडीए की हुकूमत है, डबल इंजन की सरकार है, ये सरकार पूर्ण रूप से आरक्षण विरोधी सरकार है। और परिणाम ये होता है कि जो दलित समुदाय के जो इंटेलिजेंट लड़के भी हैं, जो जाते हैं अपने साक्षात्कार के लिए, तो देखिएगा कि उनको रिटर्न नंबर आ जाता है बहुत ज़्यादा, नाइन्टी परसेंट, और वो साक्षात्कार में दस परसेंट भी नंबर नहीं ले पाते हैं तो सौ नंबर पूरा नहीं होता है। और जो बोर्ड बैठती है उस बोर्ड में नाम देख करके ही लोग समझ जाते हैं कि ये किस समाज का होगा। जैसे मांझी है, पासी है, दुसाद है, मुसहर है, डोम है, रविदास है, तो ये सब के बारे में पहले से जानकारी हो जाती है। जो थोड़ा भी समझ रखते हैं उनको पता चल जाता है कि ये किस जाति का होगा।
सर, केंद्र सरकार
तो बता रहे हैं आपको ना केंद्र, तो उसके आधार पर उसको not applicable, not fit for the post, ये सब लिख के हटा दिया जाता है, नंबर वा उसको कम दिया जाता है, तो वो चुनाता नहीं है। अब केंद्र सरकार के निर्देश पर नहीं है वो, वो है जो अनुसूचित जाति आयोग है,
दलित चैम्बर ऑफ कॉमर्स।
नहीं जिसने इसको गठित किया, जिसके आदेश पर यह किया, वो किया गया है आयोग के सुझाव पर। दलित चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने किया है यह सर्वे, वो किया है अनुसूचित जाति आयोग के सुझाव पर किया है। तो ये बहुत ही सही कहा है। तो अब तो जो डबल इंजन की सरकार है उसी के मुंह पर थप्पड़ है। आखिर क्यों घट रहा है? दलितों की संख्या उसमें क्यों घट रही है? अच्छे लड़के नहीं आ रहे हैं। और उसका नतीजा यह है, इस सरकार का नतीजा, कि जो जिस कोटि में है अब उसी कोटि में रहेगा। तो मार्क्स जो कटअप मार्क है वो आरक्षित वर्ग का कटअप मार्क अगर 50% रखा गया तो अब सामान्य वर्ग के लोगों के लिए कटअप मार्क 45% रखा जा रहा है। ये स्थिति हो गई है। तो आरक्षण सामान्य लोगों के लिए है, न कि आरक्षण आरक्षित वर्ग के लोगों का हुआ। और ये हुई है जो सरकार की जो नीति है अभी वर्तमान में, आरक्षण विरोधी नीति, संविधान विरोधी नीति, उसके कारण हुआ है।
सर, नवासी सचिव में केंद्र सरकार के जो नवासी सचिव से मात्र एक दलित है,
वो गलती से है, गलती से हुए तो ये नवासी में दलित को तो छोड़ दीजिए, केवल आदिवासी पिछड़े कोई नहीं है, आज जो है वो गलती से हैं।
गलती से है, हाँ।
एक खास दस प्रति जो ये ब्राह्मणवादी व्यवस्था में विश्वास करने वाले लोग हैं। एक बात और मैं क्लियर कर दूं, ब्राह्मणवादी व्यवस्था से मतलब ब्राह्मण से नहीं है, ये मैं कह रहा हूं ब्राह्मणवादी व्यवस्था जो मनुस्मृति की धारा है उसके धारा से प्रभावित। ये एक उदाहरण इसमें केवल आपको दे देते हैं। राजेंद्र बाबू जब राष्ट्रपति हुए थे तो जब आके गए बनारस में पूजा करने के लिए, तो उन्होंने इच्छा व्यक्त की कि 200 ब्राह्मण को भोजन पैर धोएंगे, तो 200 ब्राह्मण लोगों को खोज के लाया गया। अब वो अनपढ़ था कि ज्ञानी था उससे कोई मतलब नहीं है, जन्मना जो ब्राह्मण था उसको लाया गया। तो उसमें से एक विद्वान ब्राह्मण भी थे, उसने कहा कि मैं इसमें पैर नहीं धुलाऊंगा, जाके बाहर हो गया। कहा कि मैं कर्म से ब्राह्मण हूं, मैं जन्मना ब्राह्मण नहीं हूं, और अभी जो आधिपत्य है वो जन्मना ब्राह्मण के लोगों का है, और उसी को मैं कहता हूं कि ये ब्राह्मणवादी व्यवस्था है। तो जो ब्राह्मणवादी व्यवस्था में जो लोग हैं उसमें दलित पिछड़े कोई नहीं है, आदिवासी नहीं है। 89 में देख लीजिए 90% वही लोग हैं, किसी खास समुदाय के लोग हैं जो सचिवालय में हों, जुडिशियरी में देख लीजिए, सुप्रीम कोर्ट में एक खास परिवार के ही लोग आते हैं, चुने हुए परिवार के लोग आते हैं, उन्हीं के परिवार के लोग आते हैं।
बिल्कुल, जिन जो जज होते हैं उन्हीं के बेटे फिर
चूंकि उतना ज़्यादा ज्ञानी और दूसरा कोई नहीं हो पाता है, सबसे ज़्यादा ज्ञानी लोग वही होते हैं, इसलिए वो हाई कोर्ट के जज के लायक हो जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट के जज के लायक हो जाते हैं। ये दलितों को कहाँ प्राप्त है, पिछड़ों को कहाँ प्राप्त है ये विरासत में?
इतना सर भेदभाव हो रहा है, ये सरकार का ही आंकड़ा बता रहा है कि इतना भेदभाव हो रहा है, और उसके बावजूद पिछले साल जो देखा गया कि एस सी एस टी कानून को कैसे कमज़ोर, सरकार का कहना है कि इसका दुरुपयोग होता है, लेकिन यहाँ तो साफ दिख रहा है सरकार ही कह रही है कि भाई इतना भेदभाव होता है कि आप अपना नाम नाम का जो है टाइटल ही हटा दीजिए।
इसी डर से ना लोग कोई कहता है हम भारतीय हैं, कोई ऐसा नाम रखता है नीलमणि, भारत भूषण, क्या करेगा, मजबूरी है। तो जाता है तो कहीं बेचारा को ठीक से खाना वाना भी मिल जाता है, न तो खाना ठीक से नहीं मिला उसको हे भाव की दृष्टि से देख के दिया जाएगा, प्लेट वो चेंज हो जाता है। बहुत तरह की बात ना है, अभी भी दिखाई नहीं पड़ता है, लेकिन अभी भी इस तरह की व्यवस्था भी समाज में बरकरार है।
सर तो नीतीश जी की शासन भी मतलब वो समाजवाद की बात से आई है, लेकिन वो भी अभी ब्राह्मणवाद में ही फंसे हुए हैं।
तो किससे किसके जाल में फंसेंगे? ये तो आओ जकड़ गए हैं उसमें भाई, लटक गए हैं। कुर्सियाँ जो है, कुर्सियाँ बचेगी नहीं ना। अभी सबसे बड़ा दलित पिछड़े का और आदिवासियों का अकलियत का अगर कोई दोषी है तो आज के तारीख में जो एनडीए के हुकूमत में जो लोग हैं वह लोग हैं।
उत्तर प्रदेश में सर दलित को कभी घोड़ी पे नहीं चढ़ने दिया जाता है, कभी जलते लाश को वहाँ से हटा दिया जाता है कि किसी और बड़े जात का ज़मीन है।
आप भी लोग भी कहाँ कहाँ क्या सो, अरे वो बाबा हैं वहाँ के, वो बाबा जो हैं क्या बोले जाके अभी पश्चिम बंगाल में है पता कि देश का बदनामी विदेशों में हो रहा है, दुनिया के धरातल पर बढ़िया से भारत का चेहरा निखर नहीं पा रहा है। चूँकि हमारे संविधान में यहाँ सेकुलरिज्म की वर्ड है, इसलिए सेकुलरिज्म वर्ड से उनको घृणा हो रही है और तब देश बढ़ेगा।
तो क्या बेरोजगारी भी सेकुलरिज्म के कारण नहीं जा रही है? क्या जीडीपी भी सेकुलरिज्म के कारण घट रही है?
अब बेरोजगारी या जीडीपी सब, डीजीपी सब कहाँ है ये सब के अथी में? ये तो झूठ बोलने का अगर कोई सबसे बड़ा औजार है तो बीजेपी में जाइए, वहाँ पवित्र भी हो जाइएगा, कितना भी बड़ा गड़बड़ करने वाला हो, जो उसमें जाता है सब पवित्र। अभी गडकरी जी ने कहा ना कि कोई कितना भी बड़ा हो, कितना भी बड़ा बेईमान हो, उससे कोई मतलब नहीं, कितना भी बड़ा झूठ हो, वहाँ जाइएगा पवित्र हो जाएगा। अभी एक बात, एक, एक और बात अभी बता दें, अभी एक हफ्ता पहले भारत सरकार के कार्मिक विभाग ने एक अधिसूचना जारी किया है कि अब फर्दर दो साल कोई नियुक्ति नहीं होगी, फ्रेश नियुक्ति बाद।
वॉशिंग मशीन है,
तो कैसे वेस्ट बंगाल में जाकर कह रहे हैं कि अस्सी लाख लोगों को हम नौकरी देंगे? कैसे कह दिया बिहार में आके कि हम उन्नीस लाख लोगों को नौकरी देंगे? तो ये तो झूठ बोलने का कारखाना वहाँ है, और जो जाता है वहाँ सब सच ईमानदार हो जाता है, देशभक्त हो जाता है।
यानी मर्डर कीजिए तो कोर्ट में नहीं जाइए, बीजेपी में चले जाइए,
एकदम बीजेपी में जाइए, आपको तुरंत मुक्ति मिल जाएगा।
वॉशिंग मशीन है।
वॉशिंग मशीन है वो।
तो हमारे साथ है Uday Narayan Choudhary. वीडियो अगर पसंद आए तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए और जल्दी से एक मिलियन सब्सक्राइब यूट्यूब पे कीजिए। चलते हैं, जय हिंद, जय भारत।